हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे पठन अभियान कार्यपत्रिका क्रमांक संख्या चालीस, सप्ताह है बच्चों आठवां, दिनांक है बच्चों सात मार्च। बच्चों, आज का विषय थीम है कहानी के पात्र। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आपने बहुत सी कहानियाँ सुनी होगी। हर कहानी में कोई ना कोई पात्र अवश्य होते है, होता है जिसके बारे में कहानी सुनाई जाती है। आइए आज एक नई कहानी को पढ़ते और सुनते हैं। ठीक है बच्चों, तो बच्चों कहानी के पात्रों के बारे में हम यहाँ पे जानेंगे। तो नीचे दी गई सचित्र कहानी को बोलकर पढ़िए। तो देखिए बच्चों, कहानी का जो विषय है वो क्या है? रानी चींटी और घमंडी हाथी। एक जंगल में रानी चींटी अपने साथियों के साथ रहती थी। उसी जंगल में एक शरारती हाथी भी रहता था। वह जहाँ भी चींटियों को देखता कुचल देता था। रानी चींटी ने हाथी को समझाने की कोशिश की, लेकिन हाथी ने घमंड से कहा, तुम बहुत छोटी और कमज़ोर हो, ज़्यादा बोलोगी तो तुम्हें भी कुचल दूंगा। अब रानी चींटी हाथी को सबक सिखाने के लिए चुपके से उसकी सूंड में घुस गई और काटने लगी। हाथी दर्द से रोने लगा और बोला, मुझे माफ़ कर दो, अब मैं कभी किसी को परेशान नहीं करूँगा। चींटी दयालु थी, वह सूंड से बाहर आ गई और बोली, कभी किसी को छोटा और कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। तो देखिए बच्चों, किस तरह से छोटी सी चींटी ने हाथी को सबक सिखाया। बच्चों, इस कहानी को पढ़कर आपने जाना कि इसमें चींटी और हाथी किरदार आए हैं। तो बच्चों, हम सभी ने यहाँ पे पढ़ा कि यहाँ दो किरदार आए हैं, कौन-कौन? हाथी और चींटी। अब इसके प्रश्न हम हल करेंगे। बच्चों, आपको इस कहानी में कौन सा पात्र अच्छा लगा? तो आप सभी अपना उत्तर लिखेंगे यहाँ पे। मुझे इस कहानी में रानी चींटी का पात्र अच्छा लगा। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है बच्चों, अपने मित्रों को कहानी सुनाते हुए बताइए कि इस कहानी में आपने क्या सीखा। तो बच्चों, आप सभी को इस कहानी से क्या सीख मिली? तो आप लिखेंगे, इस कहानी से हमें, हमने सीखा कि कभी भी किसी को छोटा और कमज़ोर और कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। अगला प्रश्न है बच्चों, अब हाथी का चित्र बनाएं और रंग भरें। अब देखिए बच्चों, यहाँ आपको खाली जगह दी गई है, तो इन स्टेप्स की सहायता से आप सभी यहाँ पे एक हाथी बनाएंगे और उसमें सुंदर सा रंग भरेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप सभी अपनी Worksheet को हल करेंगे। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में आप सभी मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और साथ ही साथ सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।